हलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपकी दोस्त गनिका मेरे यूट्यूब चैनल गनिका की रिसोई में आप सभी का स्वागत है आशा करती हूँ आप सभी स्वस्त होंगे और सुरक्षित होंगे दोस्तों आज मैं आपके लिए जो रेसिपी लेके आई हूँ वो है साउथ इंडियन इड्ली इड्ली जो मैं आपको बनाना सिखाऊंगे वो बहुत ही सिंपल रेसिपी है और गैरेंटिट के अगर आप मेरे में सब्सक्राइब बनाएंगे तो आपकी इड्ली बहुत सॉफ्ट बनेगी और खाने में बहुत टेस्टी होगी तो आईए चाल लेते हैं हमें इड दही और नमक तो चलिए स्टार्ट करते हैं इड्ली बनाना तो देखिए फ्रेंट्स इड्ली बनाने के लिए हमें चाहिए यह मैंने यहां पर मेजरिंग कप लिया है यह एक कप मुझे सूजी चाहिए होगी अगर आपके पास नहीं है मेजरिंग कप तो आप इस तरी के कि कोई एक काटोरी ले सकते हैं और यह सबसे बारीक वाली सूजी है अगर आपके पास बारीक वाली सूजी अवेलेबल ना हो तो आप मोटी सूजी को मिक्सी में चलाकर उसको बारीक भी कर सकते हो इतनी ही मुझे चाहिए होगी दही मैंने दही लिया है यहां पर फ्रेश जो इसमें थोड़ा सा लगेगा पानी हम थोड़ा थोड़ा डालेंगे दीरे दीरे एकदम से में सारा बानी नहीं डालना है उससे क्या होगा अगर सारा पानी इखट्टा डाल देंगे तो बैटर पतला हो जाएगा बीबे हमारा बैटर थोड़ा सा थिक है तो हम इसमें थोड़ा सा और पानी लेंगे और हमें कोशिश करना है कि हम इसे एक ही डायरेक्शन में चलाएं डायरेक्शन हमें इसकी बार बार चेंज नहीं करनी है और इस अच्छे से फैटना है तो देखिए फ्रेंस हमने यहां पर अपनी सूजी को अच्छे से पानी डालके घोल लिया है यह देखे इस तरीके की सूजी है अभी इसमें आपको लग रहा हो कही थोड़ा सा पतला है बट अभी इसे हम आदे घंटे रेस्ट के लिए रखेंगे इसे आप ढग कर किसी भी प्लेट से और इसको आदे घंटे क आपके इसे रेस्ट देते हैं फिर दुबारा स्टार्ट करते हैं अपने इडली बिनाना तो देखे वेंट्स हमें आदा गंटा हो चुका है और हमारा बैटर जो है वो अच्छे से घुल भी गया है और जो इसमें सूजी थी उसमें पानी अच्छे से सोक कर लिया है यह पक टबक के ना गिरें एक ही फ्लो में गिरें यह देखें इसमें मुझे करीबन एक सवा पानी लगा है बाकि आपकी दई अगर पतली होगी तो आपको कम पानी लगेगा और अगर गाडी होगी तो इससे थोड़ा से एक्स्ट्रा पानी भी लग सकता है देखें हमारा आपको steamer में कुकर में ही बनाना सिखा रही हो क्योंकि steamer भी बहुत साले लोगों के पास नहीं होता जिस वजह से वह इडली डोकला यह सारी चीज़े बनाना वाइड करते हैं तो अब आपको अवाइड करने के जरूवत नहीं है तो चलिए यहां मैंने मैं इसमें दो ग्लास पानी डाल दूँगी देखें मैं इसमें एक से दो ग्लास पानी डाल लिया है अब मैंने एक इस तरीके का छोटा बरतन लिया है जिसमें मैंने थोड़ा सा पानी और डाल लिया है और मैं इसे इसके अंदर रख दूँगी यह पानी मैंने इसके अंदर डाला है ताकि जब हम इसके उपर अपनी इडलिया रखें तो वो पानी इसके अंदर ना जाए तो इससे क्या होगा इसका टोरी से पानी का बचाव होगा और हमारी इडलिया गीली नहीं होंगे और इसके बाद हमें कर देनी है अपनी फ्लेम बिलकुल हाई और हमें यह ढख देना है ढखके हमें इसे इसमें तब तक ऐसे ढखके रखना है जब तक इसके अंदर अच्छे से स्टीम न बन जाय क्योंकि प्रॉपर स्टीम होना बहुत ज्यादा जरूरी है अगर स्टीम सही तो इडली ठीक से फूलेगी नहीं तो चलिए इसे 5-10 मिट के लिए ढग देते हैं और पानी को इसमें होने देते हैं अच्छे से बॉल अब इसे ढग देते हूं जिदने हमारा पानी इसमें बॉल हो रहा है हम अपने बैटर को रेडि कर लेते हैं प्रंट्स यहां पर मैने लिया है खाने वाला मीथा सोडा आप चाहें तो इनो का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप इनो ले रहे हैं तो आप इनो लेजिएगा एक चमद्स वन टेवल स्पून जो होता है वो एक चमच आप इनो लीजेगा और अगर आप खाने वाला मीठा सोडा यूज कर रहे हैं तो वो मुझे चाहिए होगा आदा चमच देखें फ्रिंट्स यहां मैंने आदा चमच खाने वाला मीठा सोडा लिया है वो मैं इसमें डाल दूँगी यह प्रोसेस हमें जल्दी-जल्दी करना होगा और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं और इसी के साथ मैं इसमें डालूँगी दो चमच तेल तेल से क्या होता है इडली थोड़े ज्यादा टाइम तक सॉफ्ट रहती है यह वाले यह वाले जो चमच होते हैं यह दो चमच मैंने तेल डाला एक कप सूजी में और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम तो देगी फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने मोल्ड डे लिया है अब मैं इसे हलका हलका सा ओइल से ग्रीस कर लूँगी अगर आपके पर स्टीमर अवेलेबल है तो आपसे स्टीमर में भी बना सकते हैं और ग्रीस करने के बाद मैं इसके अंदर बैटर को डाल दूँगी हमें यह पूरा उपर तक फिल नहीं करना है थोड़ी सी इसमें हमें स्पेस रखने होगी ताकि जब इडली फूल है तो उ देखी फ्रेंट्स हमारा पानी जो है वह भी बहुत अच्छे से बॉइल हो चुका है बहुत अच्छी भाग बन चुकी है तो चलिए अब अपने इस मोल्ड को हम इसके अंदर रख देते हैं यह काम आपको बहुत साफ धानी से करना होगा क्योंकि इससे क्या होता है हाथ जलने का डर होगा और इसे हमें वापस से ढखके आठ मिनट तक के लिए हमें इसे आठ मिनट के लिए अच्छे से भाप लगानी है तो देखे फ्रेंट्स मैंने इस तरीके से इसकी सीटी बहार निकाल दी थी और कुकर को बन कर दिया था बन और मैंने इसे यहाँ पर आठ मिनट तक के लिए स्टीम करने के लिए रख दिया था तो चलिए चेक करते हैं हमारी इडली कैसी बनी है देखिए फ्रेंट्स हमारी इडली बिकुक पफेक्ट बनके तयार हो गई है चलिए इने बहार निकाल लेते हैं तो चलिए फ्रेंट्स अभी इने इस मोल्ड से बहार निकाल लेते हैं बह इडली जो है जो को perfectly पीछे से भी और आगे से भी अच्छे से पक गई है आप देखे इसकी जो मुटाई है वह उपर और नीचे दोनों तरफ सेम है अगर यह इसी तरीके से फूलेगी उपर और नीचे दोनों तरफ से तो यह आपकी इडली perfect होगी और पर्फेक्ट इडली बनाने के लिए आपको पर्फेक्ट मेजर्मेंट चाहिए होगा यह देखे कितनी सॉफ्ट है यह देख सकते हैं देखे factor मैंने अपनी idli सारी मोल्स से बहार निकार लियूं और आप देख सकते हैं सारी idli equally पर आप गयी है अच्छे से चलिए Friends हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं तो देखेए Friends हमारी इडली तयार है और हमने कर ली है इसकी प्लेटिंग फ्रेंट्स आप भी रेसिपी अपने घर पर जरूर ट्राय करिएगा और स्टेप बाय स्टेप जैसे मैं आपको बताया है अगर आप वैसे ही रेसिपी ट्राय करते हैं तो आम शॉर कि आपकी इडली भी इसी तरीके से बहुत जादा सॉफ्ट और फूल कि कमेंट्स की बहुत जादा जरूरत है प्लीज फ्रेंट्स लाइक सब्सक्राइब कमेंट्स जरूर करिए और हम आपको दूसरी वीडियो ऐसी और अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहेंगे तब तक आप प्लीज अपना और अपनी फैमली का ध्यान रखिए घर में रह मिलते हैं अगली बारिक नई रेसिपी के साथ बाबाई फ्रेंड्स